हमारे सदगुरु कबीर साहब को ज्ञान मार्गी संत की श्रेणी में रखा जाता है। कबीर साहब ने तो साफ कहा, मसी कागज छुओ नहीं, कलम गह्यो नहीं हाथ। ऐसे महापुरुष को विद्वानों ने, साहित्यकारों ने, लोगों ने ज्ञान मार्गी संत की श्रेणी में रखा है। कबीर साहब किस ज्ञान की बात करते थे? कौन सी वो ज्ञान थी जो स्कूल जाने से, कागज के पढ़ने से, लिखा लिखी को पढ़ने से नहीं मिलता? वो ज्ञान लोगों के सानिध्य में बैठकर मिलता है, मनन करने से मिलता है, चिंतन करने से मिलता है, और वो जीवन में श्रेष्ठता की उस ऊंचाई पर पहुंचा देता है कि 625 साल बाद भी हम उन महापुरुष को उसी तरह याद कर रहे हैं जैसे अपने समय में रहे होंगे। आज हम उसी महापुरुष के वाणियों को लेकर एक बड़ी संख्या में, विशाल संख्या में कबीर साहब की वाणी को लेकर चल रहे हैं। वो क्या है? तो कबीर साहब का ज्ञान है। काशी जैसे नगरी में कबीर साहब थे, जहां पर शास्त्रों के प्रति इतनी आस्था है कि जो शास्त्र को प्रमाण न मानकर बात करता है उसको लोग धक्के देकर बाहर करते हैं। और काशी में जिसने ज्ञान की पुष्टि करा ली वो ज्ञानी है। बड़े बड़े ज्ञानी आए, लोग कहते हैं शंकराचार्य जी आए, उनको भी लोगों ने एक चंडाल के हाथों हराने का प्रयास किया या कहते हारे। जो भी वहां गया उसको हार मिली, लेकिन कबीर साहब वहीं काशी में रहकर शास्त्र को चुनौती दे रहे हैं। शास्त्र को जीवन का मूल आधार मानने वाले पंडितों को चुनौती दे रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि लिखा लिखी की है नहीं देखा देखी बात। ये लिखा लिखी जो शास्त्र की बात है वो ज्ञान नहीं है, ज्ञान कुछ और ही है। कबीर साहब के जीवन को अगर हम देखें, उनके जीवन का हम मनन करें, तो हमें दो प्रमाण ऐसे मिलते हैं जब दो ज्ञानी दोनों दक्षिण भारत के बनारस आए, काशी आए और कबीर साहब से उन्होंने शास्त्रार्थ करना चाहा। सबसे पहले तो पंडित थे पद्मनाभ जी, इनके बारे में बहुत कम चर्चा मिलती है, जिन्होंने गुजरात में राम कबीर संप्रदाय की स्थापना की। कहते हैं पद्मनाभ भी बहुत बड़े पंडित थे और वो पूरे भारत में घूमते थे कि है कोई ज्ञानी जो मुझसे शास्त्रार्थ करे, मुझसे बहस करे, मुझसे वाद विवाद करे। तो काशी में जब आए तो लोगों ने देखा कि ये तो बहुत बड़ा पंडित है, मामला बिगड़ेगा। तो लोगों ने कबीर साहब को आगे किया कि आप तो महापुरुष हैं, ज्ञानी हैं, आप सिद्ध संत हैं, देखिए कोई आया है, चुनौती दे रहा है, तो लगता है कि कुछ बात आपसे ही बनेगी।
कबीर साहब ने कहा, मैं तो ज्ञानी हूं नहीं, पढ़ा लिखा हूं नहीं, न किताबों से मेरा वास्ता है, लिखा लिखी बात करने वालों से मेरा क्या मतलब। तो कहते हैं कि काशी के पंडितों ने जबरदस्ती कबीर साहब को आगे किया कि नहीं, अब आप ही हैं। तो कबीर साहब ने केवल एक ही बात कही कि पद्मनाभ जी से उन्होंने कहा कि पंडित जी, बस मैं एक ही बात पूछना चाहता हूं कि आपने पढ़ के समझा कि समझ के पढ़ा, बस इतना ही बता दीजिए। आपने पढ़ के समझा कि समझ के पढ़ा, बस इतना ही ज्ञान मुझे बता दीजिए। कहते हैं कि पद्मनाभ जी का जो अहंकार था, ज्ञान का अहंकार था, वही पानी पानी हो गया। जीवन में हमने जो पढ़ा, किताब में पढ़ा, उसे हमने पढ़ के समझा है कि समझ के पढ़ा है, इसका ज्ञान हो जाना बहुत जरूरी है। इसका जो ज्ञान कर लेगा वही वास्तव में ज्ञानी हो सकता है। दूसरी घटना है सर्वानंद जी का, जो बहुत प्रसिद्ध है, सबको पता है। काशी के कबीर चौरा में जहां कबीर साहब निवास करते थे, वहीं पर पंडित सर्वाजीत दक्षिण भारत से आए और एक बैल पर किताब नहीं, करीब करीब सात बैलों पर किताब लेकर आए। और किताब लेकर क्यों आए? अगर कोई कहेगा कि आप जो बात कहते हैं वो कहाँ लिखा है, तो हम दिखाएंगे कि ये फलाने वेद में लिखा है, उपनिषद में लिखा है, पुराणों में लिखा है, गीता में लिखा है, दुनिया भर के शास्त्र का प्रमाण देंगे। जो ज्ञानी होता है, किताबी ज्ञानी होता है, उसे प्रमाणों की बहुत चिंता होती है। लिखा कहाँ है और लिखता कौन है? कोई मनुष्य ही तो लिखता है। लिखने में क्या गलती नहीं हो सकती? कोई भी चीज अगर लिख दिया गया तो क्या वो सच हो जाएगा? तो कहते हैं कबीर साहब से साक्षात करने पंडित सर्वाजीत आए और कबीर चौरा मठ स्थित कुएं पर पानी पीते हुए उन्होंने कमाली से प्रश्न किया कि कबीर साहब कहाँ रहते हैं। कबीर साहब के सानिध्य में रहने वाले लोग भी कितने महापुरुष थे, लोगों की बातों को समझते थे, अर्थ को समझते थे। कमाली ने कहा, कबीर का घर शिखर पर जहां सिलहली गैल, पावन टीके पिपील का ता पंडित लादे बैल। कबीर साहब की जो स्थिति है, कबीर साहब ने जिस जगह अपना घर बनाया है, वो घर तो इतने चिकने जगह पर है जहां चींटी भी नहीं ठहर सकती है। चींटी के ठहरने का मतलब है कबीर साहब ने अपनी स्थिति को ऐसा बना लिया है, अपने मन को ऐसा बना लिया है जहां पर किसी भी तरह का कोई भी ऐसी चीज नहीं टिक सकती जो सूक्ष्म से सूक्ष्म है।
स्थूल चीजों को छोड़ना बहुत आसान है। स्थूल चीजें हमें परेशान करती है और हम स्थूल चीजों को छोड़कर चल जाते हैं। धन संपत्ति को छोड़ना, घर को छोड़ना, परिवार को छोड़ना, दौलत संपत्ति को छोड़ना बहुत आसान है, लेकिन मन में चलने वाले जो मान सम्मान रूपी जो भाव है, हार जीत रूपी जो भाव है, किसी को नीचा दिखाने वाला जो भाव है, वो बहुत ही सूक्ष्म है और किसी के अंदर भी बैठा हुआ हो सकता है। उसके लिए अंदर का परिवर्तन चाहिए। और कबीर साहब इसीलिए ज्ञानी हैं कि उन्होंने अपने अंदर बैठे हुए किसी भी तरह के मन के मनोविकार को दूर कर दिया है। कहीं भी उनके यहाँ टिकता नहीं। चींटी जैसे भाव, मान सम्मान के भाव, हार जीत का भाव कबीर साहब के यहाँ नहीं है। कौन जीता कौन हारा इसका कोई मतलब ही नहीं है। जो ज्ञानी होगा वो किसी को हराने की कोशिश नहीं करेगा। कमाली कहती कबीर का घर शिखर पर, जहां सिलहली गैल, पावन टीके पिपील का था पंडित लादे बैल। ये किताब तो और भारी है और स्थूल है, इसमें लिखी हुई बातें भी कोई स्थूल ही है, आप कहाँ टिकोगे। पंडित जी को जरूरत थी मोहर लगने की, मुहर लगना चाहिए कि हमने एक बड़े महापुरुष को हराया। कहते कबीर साहब के सामने जब उपस्थित हुए तो कबीर साहब ने साफ मना कर दिया कि भाई हमारी और आपकी जो ये शास्त्रार्थ है संभव नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि तेरा मेरा मनुआ कहो कैसे एक होई रे। कबीर साहब साफ कहते हैं कि तुम्हारा मन और मेरे मन में बड़ा फर्क है। फर्क क्या है? तू कहता कागज की लेखी, मैं कहता आंखन की देखी। तू केवल कागज में लिखी हुई बात कहता है और मैं आंखन की देखी बात कहता हूं। ये आंखन देखी बात है क्या? आंख से देखने वाला ही ज्ञानी होता तो आंख है क्या? हमारे पास पंच ज्ञान इंद्रियां हैं। इन पांच ज्ञान इंद्रियों से अनुभूत किए जाने वाले चीजें ही ज्ञान की विषय हैं। अगर देखा जाए तो शास्त्र में लिखी हुई बात गलत है या सही है वो तो अलग विषय है, उसका हम मनन चिंतन अनुभव करके बता सकते हैं कि शास्त्र में लिखी हुई बातें सही है या गलत है। लेकिन इतना तो तय है कि जो लिखी हुई बातें हैं वो हमारे लिए एक सूचना है, हमको नकारना नहीं है। कबीर साहब की वाणी का आधार लेकर हम शास्त्र को गलत नहीं कह रहे हैं, हम किसी को गलत नहीं कह रहे हैं, लेकिन शास्त्र में लिखी हुई बात हमारे लिए एक सूचना है। जब तक वो अनुभव में ना उतरे, जब तक हमारे अनुभव में ना आए, तब तक वो केवल सूचना है, ज्ञान नहीं है। कबीर साहब ज्ञानी इसीलिए हैं कि कबीर साहब ने उन सारी बातों का अनुभव कर लिया था। कबीर साहब इसीलिए कह रहे हैं, मैं कहता आखन की देखी, तू कहता कागज की लेखी। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने मीठा रसगुल्ला खाया है, लेकिन उसने जीवन में कभी पढ़ा नहीं कि रसगुल्ला मीठा होता है, कभी नहीं पढ़ा, किसी शास्त्र में नहीं पढ़ा, किसी किताब में नहीं पढ़ा, लेकिन उसने खा लिया है। लेकिन एक व्यक्ति ऐसा भी है जिसने रसगुल्ला को देखा तक नहीं, खाने की तो बात दूर है, लेकिन उसने शास्त्रों में पढ़ा है कि रसगुल्ला बनता कैसे है, रसगुल्ले का स्वाद कैसा होता है, खाने के बाद क्या-क्या उसके नुकसान है, क्या-क्या उसके फायदे हैं, वो सब जानता है, किस किस शास्त्र में लिखा है। अब इसमें आप बताइए कि ज्ञानी कौन है? जिसने रसगुल्ले को खाया है वो ज्ञानी है कि जिसने केवल किताब में रसगुल्ले के बारे में पढ़ा है वो ज्ञानी है? हमारा अनुभव या कबीर साहब की परंपरा तो यही कहती है कि जो लिखा लिखी बात कर रहा है वो केवल सूचना है, ज्ञानी नहीं है। ज्ञान होना एक अलग बात है, ज्ञानी वो है जो रसगुल्ला को खा लेता है, भले ही उसके बारे में वो बता पाए चाहे ना बता पाए, रसगुल्ले का क्या फायदा है, क्या नुकसान है, वो मीठा होता है या नहीं होता, जिसने खा लिया उसके लिए वो सही है, लेकिन जिसने पढ़ा है वो करेगा क्या? कबीर साहब कहते हैं, मैं कहता सुलझावन हारी, तू रहता रुझाई रे। जो खाया है, जिसने अनुभव किया है, वो बात को सुलझाने की कोशिश करेगा। ज्ञानी कभी विवाद नहीं करता, ज्ञानी कभी समस्या पैदा नहीं करता, ज्ञानी हमेशा विवादों से दूर रहता है, समस्याओं को सुलझाने की कोशिश करता है। कबीर साहब कह रहे हैं, मैं कहता सुलझावन हारी, मैं तो बात को सुलझाने की कोशिश करूंगा, लेकिन आप क्या करोगे? क्योंकि आप तो इतने पोथी लेकर आए हो, आप पन्ना खोलोगे, बोलोगे कि इस पन्ने पर लिखा है, इस पन्ने पर लिखा है, इस पन्ने पर लिखा है। उस पन्ने में लिखा हुआ चीज मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता। ज्ञान कभी भी हमारी परंपरा में, भारतीय परंपरा में, इसीलिए जितने भी महापुरुष हुए वो स्कूल का मुख देखे हो न देखे हो, अक्षर ज्ञान हुआ हो न हुआ हो, ये ज्ञान जिसके घट में प्रकट हो जाता है वही हमारे यहाँ महापुरुष कहलाता है, वही हमारे यहाँ संत कहलाता है और वही हमारे यहाँ पूज्य होता है। जैसे हमारे कबीर साहब, कबीर साहब ज्ञान मार्गी संत हैं और वो उस परंपरा को आज तक हमारे महापुरुषों के माध्यम से यहाँ तक खींच कर लाए हम लोग। आज देखिए हम लोग जिस धराधाम पर बैठे हैं, ये पावन धरती आज से 200 साल पहले सदगुरु सेवा साहेब जी ने एक प्रयास किया, एक कोशिश की कि ये नादिया गांव में भी कबीर साहब का ज्ञान, कबीर साहब का विचार, कबीर साहब की परंपरा उसी रूप में जीवंत रहे और वो जीवंत है। आज भी करीब 200 साल बाद हम उसकी खुशबू को महसूस कर रहे हैं, उस परंपरा को महसूस कर रहे हैं और आप सबके बीच बैठकर पुनः हम लोग मंथन कर रहे हैं कि कबीर साहब का ज्ञान, सदगुरु कबीर साहब की वाणी का ज्ञान हमारे जीवन में उतरे, ज्ञान यहाँ प्रकट हो और उस अमृत रूपी ज्ञान से हम सबका जीवन लाभान्वित हो, हमारे जीवन में बदलाव हो और उस जीवन में जो बदलाव हो उसको लेकर यहाँ से जाएं, ताकि हम लोगों को जब बताएं कि हम कबीरपंथी हैं तो केवल उसका ज्ञान शब्द से ना हो, हमारे आचरण से हो। हमारे पूर्व के वक्ताओं ने यही कहा कि ज्ञान जब आचरण में फलित होता है तो उसको कहने की जरूरत नहीं। फूल जब पुष्पित होता है तो उसको ये बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि उसका सुगंध है, वो अपनी सुगंध को बिखेरता है। वैसे ही कबीर साहब का ज्ञान अगर हमारे जीवन में उतरेगा तो उसकी खुशबू अपने आप चारों तरफ फैलेगी। हमें ये बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि हम कबीर पंथी हैं। इतना ही कहकर मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। बोलिए श्री सदगुरु कबीर साहेब की
जय।